सबको मेरा वॉइस आ रहा है? यस नो फटाफट से चैट बॉक्स में बताइए। तुम लोग ये मत सोचना कि बेंचेस भरे हुए हैं लेकिन हमारा एडमिशन ओपन है, ठीक है ना। तुम लोग बस खाली thank you मत बोला करो अच्छा पढ़ाने के लिए, सिर्फ तीन दोस्त लोग को बस। जय हो देखा है कि नहीं देखा है? बोलते ना thank you मत बोलो, सिर्फ तीन लोग को बोलो ज्वाइन करने बस, ठीक है। हाँ ज्यादा नहीं बोलेंगे, तीन लोग को बस। बोलो तुम बस दो क्लास करके देख ले बस। हाँ ये पैसा आ जाए फिर उसके बाद क्या है, ठीक है। ओके क्वेरी आया है, हाँ डाउट्स लूंगा पहले, आज पढ़ाऊंगा उसके बाद, ठीक है। तो good morning all of you, ठीक है। हमने Classes की ड्यूरेशन को छोटी रखी है ताकि आपका कंसंट्रेशन अच्छा बना रहे और रेगुलरिटी भी बनी रहे, ठीक है। तो अक्टूबर मिड जब अपना दुर्गा पूजा जब खत्म हो जाएगा, दशहरा के बाद से हम लोग का रात वाला क्लास चालू होगा, ठीक है। एंड अभी क्या है आपका जो कैलकाटा के जो स्टूडेंट्स हैं मेनली उनका जैसे शाम में कॉलेज होता है, ठीक है ना, तो आपका कॉलेज छुट्टी रहेगा, है ना, कॉलेज दुर्गा पूजा के टाइम पे तो छुट्टी रहेगा ना, तो उस समय दिल्ली से जो Classes होंगी वो आपको घर से लाइव ऑनलाइन लेनी है। उसमें सर पेपर बी भी कराएंगे और पेपर ए भी कराएंगे, ठीक है। जिसका जो टॉपिक मिस हो जाएगा बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, वो मैं करा दूंगा दोबारा से। जो टॉपिक बोलोगे जितना बार बोलोगे वो मैं करा दूंगा, ठीक है। लेकिन जिसका जिसका अटेंड होगा सब लोग कर लेना उसको, ठीक है। और जो डाउट्स होगा वो मैं अच्छे से सॉल्व करा दूंगा। और अभी हमारा टारगेट ये है कि हम लोग रैंडम वेरिएबल्स एकदम पूरा अच्छे से कर लेते हैं। डिस्ट्रीब्यूशंस का तुम लोग रिकॉर्डिंग देखना, फिर आने के बाद मैं डाउट्स लूंगा। एंड पेपर बी जो है वो शिवांगी मैम को बोल के मैं तुम लोग का चालू करवा दूंगा, ठीक है ना, क्योंकि paper B is R and R programming जो एकदम अच्छे से करेगा वो CS1 में ज्यादा नंबर लेके आएगा, क्योंकि पेपर ए में भी वो लोग आर Programming का पूरा एक वो दे देते हैं, एक पूरा स्नैप दे देंगे और तुमको उसको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, उसके बेसिस में क्वेश्चन सॉल्विंग करना पड़ेगा पूरा, ठीक है। तो कल कहां तक किए थे वो बताना, जीपी तक किए थे और एक क्वेश्चन किए थे, राइट। हेडिंग लगाओ, हेडिंग लगाओ, क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। वॉइस नहीं आ रहा है इन बिटवीन, ऑनलाइन में क्या सबको वॉइस नहीं आ रहा है? एक जन पूछ रहा है where do you find this worksheet, in the soft copy section. I will tell Kaushal to post it in the chat also, but आपको मिल जाएगा। और वर्कशीट की कोई दरकार नहीं है क्योंकि मैं सारे सम्स डिक्टेट करा रहा हूं, ठीक है। आइए अब चालू करते हैं। टाइम कितना हो गया बेटा जल्दी बताना।
ठीक है, पंद्रह मिनट ज्यादा पढ़ाऊंगा। Cumulative distribution function C D F, C D F, ठीक है ना, क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। तो कल हमने पढ़ा पॉइंट वाइज प्रोबेबिलिटी, आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, कैपिटल एफ। तो capital F X is equal to probability capital X is less than equal to small x. इसका मतलब है probability up to point X. Probability up to point X का मतलब क्या होता है, उस पॉइंट तक का कितना प्रोबेबिलिटी है। X is less than equal to X. Capital है तो सीडीएफ है, स्मॉल है तो पीडीएफ है, ये चीज समझ लेना। कैपिटल है तो सीडीएफ है और स्मॉल है तो पीडीएफ है, ठीक है। तो उस पॉइंट तक का कितना प्रोबेबिलिटी है, this is your cumulative distribution function, ठीक है। कॉपी करिए इसको, ठीक है, कॉपी करिए। अब जैसे डिस्क्रीट में क्या होता है, एक तरफ हम लोग लिखेंगे पीडीएफ और एक तरफ हम लोग लिखेंगे सीडीएफ। पीडीएफ से जब सीडीएफ जाएंगे तो करेंगे प्लस, और सीडीएफ से जब पीडीएफ आएंगे तो करेंगे माइनस, ठीक है। प्रोबेबिलिटीज को ऐड कितना है, ठीक है, एक, हाँ, एक ही चाहिए बस, ठीक है, ठीक है। तो, आ, जब पीडीएफ से सीडीएफ जाएंगे तो प्रोबेबिलिटीज को एड अप करेंगे, एंड सीडीएफ से जब पीडीएफ आएंगे तो माइनस करेंगे, ठीक है। इसके बाद एक नोट लिखो, ए फोन वोन बंद। इसके बाद एक नोट लिखो, इसके बाद एक नोट लिखो। नोट में लिखना whenever we are given CDF, note में लिखो whenever, whenever we are given CDF, whenever we are given CDF, whenever we are given CDF and asked to calculate the probabilities, whenever we are given CDF and asked to calculate the probabilities, comma, we will always convert it to a PDF. मैं सबको एक चेतावनी देना चाहता हूं जो ऑनलाइन में है और जो फिजिकल में है। कॉपी अगर रफ हुआ तो कॉपी को रखेंगे और उठा के फेंकेंगे क्लास के बाहर, ठीक है। एकदम ढंग से पूरा प्रॉपर कॉपी मेंटेन करेगा, ठीक है। क्लास कॉपी अलग और होमवर्क कॉपी अलग, हम लोग का एक स्टैंडर्ड है, ठीक है ना। यहां जो इतना प्रीमियम पैसा देके जो पढ़ रहे हैं ये स्टैंडर्ड है। उसको, उसको कोई तुमसे बोलेगा कॉपी दिखा तो वो कॉपी मत दिखा, बोल Praveen सर का काम दिख-, देखना चाहता है वो, ठीक है ना। तो ऐसे कोई भी रफ में देख रहा हूं बहुत लोग कर रहे हैं, मत करो वो सब। अभी कल तक पूरा फेयर हो जाना चाहिए। क्लास का कॉपी पूरा अलग, जो नोट्स लिखेगा वो पूरा अलग, और कुछ छूट जाए तो टेंशन में नहीं आना है, ए, दिखा दिखा दिखा, वो ये सब अपलोड हो रहा है, वहां पर जाएगा कॉपी कर लेगा प्रॉपरली। It's nanotech, ठीक है, मैं बोल चुका हूं। तो whenever we are given CDF and asked to calculate the probabilities, we will always convert it to PDF and then calculate the probabilities, and then calculate the probabilities.
एकदम पूरा हौले हौले सिलेबस करेंगे, कोई भी चीज का हड़बड़ नहीं है, ठीक है ना, बस क्लास में आना है। And then calculate the probabilities. अब एक सीडीएफ का एक एग्जांपल देखो, अपने वो जो अपना कल तो क्या था, अपना कल क्या था बताओ तो, अपने जो ओरिएंटेशन नहीं था भाई, कल जो किए थे ना, दो कॉइन टॉस हुआ, head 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 tail tail head tail tail वाला, उसका अगर अपने आज देखेंगे तो कैसे देखेंगे, ये जीरो है तो जीरो पे हाइट है वन बाय फोर, फिर उसके बाद थ्री बाय फोर और फिर आएगा वन। अब ध्यान देना, यही बात मत करो, अब ध्यान देना, जीरो पे हाइट लेगा वन बाय फोर का, फिर ऐसे जाएगा, फिर जैसे ही वन आएगा हाइट लेगा और टू बाय फोर का, तो टोटल हाइट कितना हो जाएगा थ्री बाय फोर, फिर ऐसे जा रहा है, फिर जैसे ही टू आएगा फिर और हाइट लेगा वन बाय फोर का, और फिर ऐसे कांस्टेंट। समझा कि नहीं, समझा कि नहीं? ये सीडीएफ का ग्राफ हो गया, स्टेप्ड ग्राफ है, स्टेप्ड ग्राफ है। अब जैसे देखो, मैं आपसे पूछता हूं कि मैंने दो कॉइन टॉस किया है, कितना कॉइन टॉस किया है? दो, पांच या फिर उससे कम हेड आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी बताओ, बोलो। दो कॉइन टॉस किया है, दो कॉइन टॉस किया है, पांच या फिर उससे कम हेड आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी बताइए। वन, वन होगा ना, क्यों वन होगा? क्योंकि मैक्सिमम नंबर ऑफ हेड्स जो आ सकता है वो कितना है? दो, या तो जीरो या फिर वन या फिर टू। मैं तो आपसे प्रोबेबिलिटी किस चीज का मांगा? पांच या फिर उससे कम का मांगा ना। इसको कॉपी करिए फटाफट, कॉपी करिए इसको, ठीक है भाई, कॉपी हो गया। इसके बाद अपने अब एक एफ एक्स का फंक्शन बना के देखते हैं। अभी इस पे ध्यान देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला स्टेप क्या है, ध्यान से सुनो। सबसे पहला स्टेप है वो पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करना जहां जहां पर प्रोबेबिलिटीज है। तुम बताओ कहां कहां पर प्रोबेबिलिटीज है। यस you, zero पे, वन पे, टू पे, माने इन पॉइंट्स को अगर छुएगा तो फिर जो क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी है उसमें कुछ चेंज आएगा। तो when x is less than zero the probability is zero, zero से कम का। जैसे ही वो जीरो को छुएगा बट वो वन से कम रहेगा तो प्रोबेबिलिटी आएगा वन बाय फोर का। फिर जैसे ही वो वन को छुएगा बट टू से कम, जल्दी आओ, कल भी तुम लोग लेट आए थे हावड़ा से, इधर बैठो, बहुत जगह है, आओ आ जाओ। Yes, admissions are open, don't worry at all, ठीक है, बहुत जगह है। वन से वन जैसे ही छुएगा, तुम लोग कल भी लेट आए थे, क्यों? और कौन कौन आया हावड़ा से? हाथ उठाओ। ये लोग तो लेट नहीं हुए। कैब में हावड़ा से? रिच। हावड़ा से ना ऑटो चलता है, टोटो, ठीक है, मैं बताता हूँ कैसे आना हावड़ा से। टोटो से आओ वहां स्टेशन, वहां से मेट्रो पकड़ के आओ मैदान, ठीक है ना, कैब। सुनो, जैसे ही वन छुएगा, वन छूने से क्या होगा? वन पे कितना प्रोबेबिलिटी है? टू बाई फोर, और पहले का कितना प्रोबेबिलिटी है, तो टोटल कितना हो जाएगा? Three by four. And जैसे ही दो या फिर उससे ज्यादा होगा तो क्या होगा? जैसे ही दो या फिर उससे ज्यादा होगा तो क्या होगा? वन। अब मैं तुम लोग से पूछता हूं, मेरा बात सुनो, अब मैं तुम लोग से ये चीज पूछना चाहता हूं, दो या फिर उससे ज्यादा होगा तो टोटल प्रोबेबिलिटी वन का बोल रहा है ना? तुम लोग अब मेरे को बताएगा, जो इसका आंसर बता दिया ना आज, हम अभी लिख देंगे कॉपी में, वो CS1 पास है। Probability x is greater than equal to two का प्रोबेबिलिटी क्या है? हम जिसको पूछेंगे वही बोलेगा, ठीक है। तुम पास, thank you. तुम कुछ तो बोल दे भाई, अटेम्प्ट तो कर लाइफ में। वन, एक सेकेंड, ओ हम तुमको खोज रहे थे, हम कल अभी आज तुमको कॉल ही करने वाले थे कि तुम एडमिशन क्यों नहीं लिया। बोलो। वन, देखा वन बाय फोर क्यों? हाँ समझाना पड़ेगा। तुम तो वन बोला ना, तभी तो तुमको खोज रहे थे। विश्वास कर, झूठ नहीं बोल रहे हैं, क्लास में है इतना बच्चा, मैं खाली तेरा ही मेरे को ध्यान आया, पता नहीं क्यों। अभी कल रात में मैं जब सो रहा था मेरे को बोला भाई वो एडमिशन क्यों नहीं लिया अभी तक, कल वो आया क्यों नहीं, और आज तुम आ गया। देखा, तुम लोग को लगता है हम भूल जाते हैं, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। एक्सीलेंट, तुम पास है, तुम पास है, यस। तो greater than equal to two का मतलब वन जो बोला दिक्कत है। यहां पर क्या बात हो रहा है, दो या फिर उससे ज्यादा हेड्स आने का प्रोबेबिलिटी बताइए।
तो तुम लोग इसको देख के कंफ्यूज हो गया, बट इसलिए तो मैं बोला कि कभी भी सीडीएफ को देख के प्रोबेबिलिटी मत निकालो। सीडीएफ को पहले पीडीएफ में कन्वर्ट करेंगे और फिर प्रोबेबिलिटी निकालेंगे। इसका मतलब है दो या फिर उससे ज्यादा आने का प्रोबेबिलिटी। तो दो या फिर उससे ज्यादा आने का प्रोबेबिलिटी कितना है? वन बाय फोर। तो ये गलत है, आंसर होगा वन बाय फोर। समझा? इसको कॉपी करो फटाफट। कल हम लोग किए थे पीडीएफ, आज हम लोग कर रहे हैं सीडीएफ, ठीक है। जो लोग भी लेट आए वो लोग के लिए एक बार रिकैप कर दे रहे हैं। कुछ भी नहीं है, जो कल वाला जो क्वेश्चन था उसका हम लोग कर रहे हैं। जब जीरो से कम होगा तो जीरो, जैसे ही जीरो टच करेगा बट वन से छोटा रहेगा तो वन बाय फोर, जैसे ही वन टच करेगा बट टू से कम रहेगा तो थ्री बाय फोर। कैसे आया? One by four plus two by four, and दो को जैसे ही टच करेगा तो दो या फिर उससे ज्यादा में कितना आएगा? वन। ठीक है, कॉपी करो उसको फटाफट। हो गया ला। इसके बाद लिखो conditions for a valid CDF. Conditions, जो जो क्लास में आ रहे हैं ना भाई, आसमान छुएगा, देख लेना बस। Conditions for a valid CDF, ठीक है, एक वैलिड सीडीएफ के लिए क्या-क्या कंडीशंस है? सबसे पहला है F X will be greater than equal to zero for all x. इसका मतलब क्या है? ये कभी नेगेटिव हो सकता है क्या? नेगेटिव तो नहीं हो सकता है। दूसरा है F infinite will be equal to one, माने जो लास्ट वाला जो वैल्यू होगा वो वन होगा, क्योंकि टोटल प्रोबेबिलिटी वन से ज्यादा नहीं हो सकता है, ठीक है। एंड तीसरा है F X will be a non decreasing function of x. Non decreasing function of x का मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनना, या तो सेम रहेगा या फिर बढ़ेगा, घटेगा नहीं। क्योंकि एक चीज समझो, मैं बनाया F2, फिर मैं बनाया F3, तो F3 या तो F2 जितना रहेगा या फिर बढ़ेगा, बट घट नहीं सकता है। घटने का मतलब क्या है? प्रोबेबिलिटी नेगेटिव हो गया, जो कि हो नहीं सकता है। तो F x will be a non decreasing function of x, समझा ना, बढ़ते रहना चाहिए, ठीक है। कॉपी करो उसको। अब मैं आपको एक सीडीएफ के एग्जांपल्स दूँगा, आपको बताना है कि क्या होगा, ठीक है। ऐ तुम बताएगा, तुम बताएगा, ठीक है, ठीक है। कॉपी हो गया क्या?
एफ़ ज़ीरो ज़ीरो है, F one zero point two है, F two zero point five है, एफ़ थ्री ज़ीरो पॉइंट एट है और एफ़ फोर है वन। बोल, ये वैलिड सीडीएफ है कि नहीं? और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है? सोच के बोल, सोच के बोल, क्यों वैलिड है? इंक्रीजिंग है, ठीक है, लास्ट वाले का वन है, एक्सीलेंट, ये वैलिड है। इसमें थोड़ा डेटा चेंज करते हैं, इसमें थोड़ा डेटा चेंज करते हैं, ये पॉइंट एट के जगह में पॉइंट फोर हो गया, तो क्या ये वैलिड बनेगा? नहीं बनेगा। इसको काट के 1.2 कर देंगे तो क्या ये वैलिड बनेगा? नहीं बनेगा। समझा ना? बेसिक चीज समझ रहे हैं ना तुम लोग? हाँ, पकड़ में आ रहा है ना? ठीक है। अब तुम लोग को मान के चलना है कि वैलिड पीडीएफ है, मतलब प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन वैलिड है, और तुम लोग को कांस्टेंट का वैल्यू निकालना है, ठीक है। चलो, एफ एक्स दिया है सी एक्स, एक्स है one two three four five, तुम बताओ ये डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल है कि कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है? कैसे पता? रेंज देख के पता लगेगा। You mean to say that, right? Range देख के पता लगता है कि डिस्क्रीट है कि कंटिन्यूअस है, राइट? सबको समझ में आ रहा है ना भाई? ये अभी तो हाँ हाँ कर रहा है, फिर एग्जाम में जब आएगा ना तो फिर बोलेगा ये तो पढ़ाया नहीं रे। ये ढंग से समझो इसको, ठीक है। जीरो वन ऐसे कुछ भी देगा मतलब डिस्क्रीट है, और रेंज देगा मतलब तब क्या है? कंटिन्यूअस, ठीक है। अब ये रेंज है तो समेशन ऑफ एफ एक्स कितना होगा जल्दी बताओ? वन होगा, और एक्स का रेंज क्या है? वन से फाइव, तो summation of C x is one है ना, तो सी बाहर आ जाएगा, यस और no? One plus two plus three plus four plus five is what? One. Total कितना आ रहा है? तो सी क्या आएगा? वन बाय फिफ्टीन। कॉपी करिए इसको फटाफट। दिन का दो घंटा घर पे डेली सब लोग पढ़ेगा, पूरा इंस्टीट्यूट का मैट रीड करेगा, सारा क्लास देखेगा, तीन सौ साढ़े तीन सौ घंटे का पूरा क्लास है, उसको पूरा बढ़िया से देखेगा और सारा फिजिकल क्लास में आएगा, ठीक है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। इसके बाद एफ एक्स हम लोग को दिया हुआ है सी फाइव बाई एक्स, ठीक है, और एक्स हम लोग को दिया हुआ है सेम वन टू से लेके फाइव तक, c into five by x. ऐसा कोई है जो अभी तक कैलकुलेटर नहीं खरीदा है? हाथ उठाओ। तेरा तो ठीक है, और कोई? ठीक है, तो <clears throat> फाइव सी बाहर आ जाएगा, राइट? शॉर्ट में कर दे रहे हैं, नहीं समझी तुम कैसे हुआ ये बताओ, फाइव सी बाहर कैसे आया? क्यों फाइव सी बाहर क्यों आया? सी बाहर कैसे है? क्यों सी बाहर है? क्यों सी बाहर है बताओ? कांस्टेंट है तो बाहर क्यों आएगा? क्योंकि समेशन एक्स का है, एक्स वेरिएबल है तो उसको छोड़ के बाकी सब क्या आ जाएँगे बाहर। अब अंदर में क्या आएगा? One plus half plus one by three plus one by four plus one by five. एक बार एक बच्चा को देखे, पता है क्या कर रहा था वो बच्चा, पता है क्या किया? देखो one by one plus two plus three चचा फोर फाइव। हम पूछे आंसर क्या है? सी कितना आ रहा है? कितना? कौन बोला? बोलो तुम पहले क्या बोला आंसर? वो बच्चा वन बाय थ्री भी नहीं आएगा। चेक करो कितना आ रहा है, एलसीएम लेना पड़ेगा। हाँ, twelve by one thirty seven आएगा। मैं बोला ना, ऐसे थोड़ी है भाई, बेसिक को पहले ठीक करो, तुम लोग समझ नहीं रहे। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट एफ एक्स क्या है? C one by four to the power x, और एक्स दिया हुआ है one two three dot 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 up to infinity. अब इनफाइनाइट जीपी का फॉर्मूला लगाएँगे तो सी आ जाएगा बाहर, one by four plus one by four का square plus one by four का cube plus dot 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 up to infinity. तो a by one minus r, तो a by one minus r, common ratio भी तो वन बाई फोर है ना, and this whole thing is equal to one.
Practice, more and more practice. ठीक है भाई, ठीक है। कितना आ रहा है सी का वैल्यू? थ्री आ रहा है, ठीक है। इसके बाद f x is equal to c x square, x का वैल्यू दिया हुआ है one two three up to k, ठीक है। चलो अब इसको चालू करते हैं। तो सी आ गया मेरा बाहर, हाँ कि ना? One square plus two square plus dot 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 plus k square, so this is equal to one. तो सी आया ना, sum of the squares of the first k natural numbers क्या होता है भाई, तुम बताओ, तुम बोलो क्या होता है? हाँ तुम कल तो कराया भाई, इतना जल्दी कैसे भूल सकता है? तो क्यों नहीं आया तुम? हाँ तो कल वाला क्लास देखा क्यों नहीं? वो तो यूट्यूब पे चला गया है, तुमको कैसे पता चलेगा भाई? फोकस लाओ लाइफ में पहले। पहले बात तो एयरपॉड्स को और एप्पल का फोन को अंदर रखो और कॉपी को थोड़ा छिद्दा करके रखो। यस, पानी का बोतल होना चाहिए, पेन, और एक छात्र के लाइफ में सिर्फ यही चीजें होनी चाहिए, बाकी सब चीज डिस्ट्रैक्शन है। तुम बताओ। यस, हाँ, फिर वही बात, एन एन प्लस वन रट्टे लगा रखे हैं, क्या होगा? के, के plus one, two के plus one by six is one. चलो इसके बाद नेक्स्ट, ये क्वेश्चन जो बना दिया उसका डिस्क्रीट क्लियर है, ठीक है, हो रहा है। तो सौ में सौ जो ले आया ना CM1 या फिर CS1 में, एक लाख रुपया कैश में देंगे, एक पेटी में।
बढ़ा दे क्या? क्या मेरा भी नहीं आएगा अगर हम एग्जाम में बैठेंगे तो। How can you think that I am a perfect person? No, it's not possible. हाँ क्या मैं वही बोल रहा हूं, मैं वही बोला, उसी का जवाब दिया कि अगर तुम पेपर मेरे को भी भेज देगा ना तो भी जरूरी नहीं कि मेरा सौ में सौ आए। एक लाख रुपया नोटिस बोर्ड पर लगा दूंगा मैं ऐसे, एक लाख रुपए देंगे, ठीक है, सौ में सौ लाने से ही होगा, ठीक है। हम लोग पहले निकाले थे जो रैंक वन लाएगा उसको लैपटॉप देंगे, ठीक है। तो मेघना ले आई, एक में नहीं दो दो में ले आई, एक ही अटेम्प्ट में। फिर उसके बाद हम विड्रॉ कर लिए क्योंकि हर टर्म में दो दो तीन तीन रैंक आने लग गया। हम बोले भाई हम नहीं सक पाएंगे। मैंने बच्चा लोग ऐसे बोलने से लोग पढ़ता है, मतलब हम वीडियो डाल रहे थे, हम लैपटॉप दे रहे हैं ऐसा करके दे रहे हैं, तो उसके बाद जो बच्चा लोग पढ़ाई की है हर टर्म में दो दो तीन तीन रैंक, वो अभी तक चल रहा है मेरा, ठीक है। तो क्वेश्चन है, सीडीएफ दिया हुआ है, ठीक है, when x is less than one then zero, जैसे ही वन को टच करेगा बट फोर से कम होगा तो वन बाय थ्री, फिर जैसे ही फोर को टच करेगा बट सिक्स से कम होगा तो हाफ, फिर जैसे ही सिक्स को टच करेगा बट टेन से कम होगा तो five by six, and when it is greater than equal to ten then it is one, ठीक है ना। ये सीडीएफ दिया हुआ है। सुनो, कभी भी अगर सीडीएफ देगा तो नोट पढ़ो, क्या करेंगे सबसे पहले, क्या करेंगे, पीडीएफ में उसको कन्वर्ट करेंगे, राइट। तो पीडीएफ में कन्वर्ट कैसे होगा, ये पहले पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन कौन से पॉइंट्स पे प्रोबेबिलिटी है, एक पे, चार पे, छह पे और दस पे, और माइनस करते करते चलेंगे। तो माइनस जब करते करते चलेंगे तो एक पे कितना प्रोबेबिलिटी होगा, वन बाय थ्री, चार पे कितना प्रोबेबिलिटी होगा, half minus one by three, छह पे कितना होगा, five by six minus half, और दस पे कितना होगा, one minus five by six. चीज समझो, चीज को समझो, मैं कहता हूं चीजें को समझो, इसमें कुछ नहीं करना है। इसमें हम लोग माइनस करते करते चल रहे हैं, उस पॉइंट पे कितना प्रोबेबिलिटी ये निकाल रहे हैं। तो मेरा आया one by three, one by six, one by three, one by six, ठीक है ना, one by three, one by six, one by three, one by six. ये मेरा क्या बन गया, ये मेरा क्या बन गया, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। अब मेरे को पता है किस पॉइंट पे कितना प्रोबेबिलिटी है, तो पहले मैं इसका ग्राफिंग करूंगा, ग्राफ बनाऊंगा पीडीएफ का और सीडीएफ का। मैं तुम लोग को पांच मिनट का टाइम दे रहा हूं, तुम लोग बनाओ ग्राफ, ग्राफ बनाओ पहले सब लोग, सब लोग पहले ग्राफ बनाइए पीडीएफ का और सीडीएफ का, फटाफट से बनाइए। फॉर which class? इतना लेट क्यों हुआ? ओ ओके, सिट। कल मैं हटवा दूंगा पीछे का सब, वो सब हटवा दूंगा तो और बेंचेस फ्री हो जाएंगे। पीछे जगह है बेंच में? क्या बनाई हो ये तुम? क्या बनाई हो तुम? हंसने का बात नहीं है, हावड़ा से ये चीज एक्सपेक्टेड नहीं था। ये टॉलीगंज के बच्चे बनाएंगे तो ठीक लगेगा, मैं भी ऐसे ही बनाया था। एक बात बताना, वन बाई थ्री बड़ा है कि वन बाई सिक्स बड़ा है? तो तुम क्या लिखी हो, वन बाई थ्री के ऊपर वन बाई सिक्स, और उसी में फिर तुम सीडीएफ भी बनाने का ट्राई कर रही हो एक ही ग्राफ में। पहला वाला कितना है? एक चार छह दस, है ना? एक चार छह और दस, बोलो जल्दी बोलो। हाँ One by three, one by six, one by three, ठीक है। उसके बाद में इसका सीडीएफ ग्राफ बनाऊंगा, सेम वही, वन से चालू होगा, फिर ऐसे, फिर ऐसे और फिर ऐसे, एक, चार, छह और दस। यहां पर कितना आएगा जल्दी बोलो? वन बाय थ्री आएगा, फिर हाफ आएगा, फाइव बाय सिक्स आएगा और फिर वन आएगा। बोलना भाई। हाँ, अरे एरो बेसिकली बता रहा है हाइट प्रोबेबिलिटी का। हाँ हाँ, यहां मैं माप रहा हूं probability capital X is less than equal to small x, और यहां मैं माप रहा हूं probability capital X is equal to small x. Copy करो इसको फटाफट से। यहां तक सबको ठीक है? कोई भी डाउट? जो बच्चा डाउट नहीं पूछ रहा है अच्छा बात है, डाउट पूछो, क्योंकि तुम्हारा डाउट इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन होगा। उसको ठीक पता है कि कहां कहां डाउट आता है और वो वही सबका क्वेश्चन बना के देता है। अब कुछ कुछ प्रोबेबिलिटीज निकालने हैं, फिर उसके बाद कंटिन्यूअस में चलेंगे। सबसे पहला प्रोबेबिलिटी, दो से बड़ा छह या फिर उससे छोटा, फिर उसके बाद में इक्वल टू फोर का, फिर उसके बाद में greater than equal to ten का, ठीक है, फिर उसके बाद में ग्रेटर देन फोर का, और फिर उसके बाद में greater than equal to four का, ठीक है। चलो तुम लोग मेरे को बताएगा अभी। सीडीएफ को पीडीएफ का समेशन बोल सकते हैं? हाँ बोल सकते हैं। चलो दो से बड़ा छह या फिर छह से छोटा, यहां से चालू करेंगे लास्ट बेंच। हाँ बोलो। थोड़ा सा ना हाइट वाइज बैठा करो, जो लोग टॉल हैं थोड़ा लास्ट बेंच की तरफ में बैठा करो, ठीक है। और या फिर ऐसा जगह इस साइड कर तो, तो खाली कर देंगे पूरा, ठीक है। We are getting heavy admissions, तो वो सब क्या है आज पार्सल हो जाएगा, ठीक है। बोलो यस, पीछे से एकदम चालू करो जल्दी जल्दी, टाइम नहीं मेरे पास इतना, मैं शादी है इस साल। फर्स्ट वाले का बोलो, सेकंड वाले, फर्स्ट वाले का क्यों नहीं बोल पा रही हो? दो से बड़ा छह या फिर छह से छोटा, तो क्या क्या आएगा? क्या क्या आएगा? चार और छह, ठीक है। तुम बोलो, हम्म बोलो। हाँ पहला वाला का कैसे आया?
इसमें आएगा probability x is equal to four plus probability x is equal to six. दो से बड़ा मतलब चार छह दस, बट छह या फिर उससे छोटा तो दस नहीं आएगा, तो चार और छह आएगा। तुम बोलो इक्वल टू फोर का बोलो। हाँ इक्वल टू फोर का कितना है? वन बाई थ्री है ना, वन बाई सिक्स है, सोच के बोलो ना, हाफ है, हमको तो हाफ लग रहा है, हाफ क्यों नहीं होगा? फोर पॉइंट पे बोला खाली। हाँ तो कितना होगा? उससे क्यों पूछ रही हो? वन बाई सिक्स होगा कि हाफ होगा? ठीक है, नेक्स्ट इधर पे, ऐ नीचे मत छुपो, तुमको बोल रहे हैं। यस, हाँ, कैलकुलेट क्या कर रही हो इसमें, इतना दिया हुआ है सीडीएफ में, देख के आंसर बोलो। चेक करो ना सीडीएफ एक बार, कितना होगा आंसर, इतना कंफ्यूज क्यों हो गई? वन बाई सिक्स कैसे आ रहा है, जल्दी बोलो। वन होगा, गलत, नालायक। दस या फिर उससे बड़ा, one by six. Yes, next, greater than four, चार छह दस, एक्सीलेंट, गलत, तुम बोलो, डरो मत, बोलो। नेक्स्ट, चार, चार से बड़ा बोल रहे हैं, चार चार, ठीक है, यस you, चार छह दस, तो कितना आएगा? चलो ये वाला तो हो गया। अब उसके बाद आगे से चालू करेंगे। हाँ अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में आ रहे हैं। ये वाला हो गया ना? हाँ चलो ठीक है, नेक्स्ट। अब दूसरा एफ एक्स देख लो। सच में भाई तुम लोग थ्री देखा है क्या? थ्री कब निकल गया भाई? टू तक ही तो निकला है। छोड़ दो, गिर गया तो छोड़ दो, फोकस करो। लोग छूटेंगे, लोग तुम्हारे बारे में बुरा भला बोलेंगे, बोलो उसको फर्क नहीं पड़ता, मत पढ़ने दो। कुछ भी छूट जाए, लक्ष्य नहीं छूटना चाहिए, ठीक है ना? ऐसे ही लोग बोलेंगे जा तेरे से बात नहीं करेगा, मत कर। इधर देखो, इधर देखो, ठीक है, ये है ग्राफ, ये मतलब सीडीएफ है। चलो कहां तक हुआ था? ए तुम, तुम, तुमसे चालू करेंगे। Sir in CDF how we can differentiate that while converting it. उस पॉइंट का प्रोबेबिलिटी निकाल रहे हैं ना हिमांशी गोयल। अभी हम लोग इसको जब पीडीएफ में कन्वर्ट करेंगे तो उस पॉइंट का प्रोबेबिलिटी निकालेंगे। तुम पहले तो ये बताओ कि ये क्या है, फुल फॉर्म क्या है उसका? क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। तो वो क्या होता है? प्रोबेबिलिटी ये होता है कि ये होता है सेकंड वाला, ठीक है, चलो ये तो सही हो गया। अब उसके बाद नेक्स्ट you, तुम बताएगा कि कौन कौन सा पॉइंट को छूने से प्रोबेबिलिटी आ रहा है। माइनस वन, वन, थ्री और फाइव। यस, नेक्स्ट तुम बताएगा कि माइनस वन पे कितना प्रोबेबिलिटी है। तुम बताओ वन पे कितना प्रोबेबिलिटी है? One minus one by four, one minus one by four. वो पता है क्या कर रहा है बीच बीच में? कान ऐसे बंद कर ले रहा है, तुम तक आवाज नहीं पहुंचा मेरा। One minus one by four कहां से आ रहा है? One by two minus one by four, तो कितना होता है? One by two.
क्वेश्चन तो चुड़ैल रहेगा ही। क्वेश्चन ऐसा झांसा मिलेगा ना तुम लोग को। तुम लोग कौन है भाई? तुम लोग नादान, यानी इसलिए हम तुम क्या बोले तुम लोग को, ऐसा झांसा मिलेगा ना, ऐसा झांसा मिलेगा ना, बाहर निकल के सभी यही बोलते थे, फाड़ दिए। क्या करूं अब मैं, इसीलिए मैं तुम लोग को बोलता हूं। हाँ तुम बोलो, सेकंड वाले का पहले बताइए मैम। वन बाई टू, तुम बोलो सेकंड वाले का। वन बाई फोर कैसे आ रहा है? One by two minus one by four, ठीक है चलो ये तो अपना सही हो गया। यहां आ रहा है one by four minus zero, half minus one by two, ठीक है। जैसा जैसा तुम लोग कर रहे हैं तो भूलेंगे ही ना। तुम बताओ थर्ड वाले का, सोच के बोलो एकदम रिलैक्स, लंबी गहरी सांस अंदर करो तो सही पहले। Three by four minus one by four, this minus this, ठीक है, three by four minus half, तुम बोलो। ठीक है, इजी वाला तो सब बता दिए, तो बेसिकली सबका वन बाई फोर आ रहा है, ठीक है। तो ये कॉपी कर लो। अब इसके बाद सबसे पहले किसका ग्राफ बनेगा, क्या क्या था तुम बताओ कि क्या क्या पॉइंट्स है। ये टू है, ये वन है, तो फिर ये क्या है, कैसे ये वन है, ठीक है, माइनस वन ये वन है, तो फिर ये क्या है, ठीक है, हाइट कितना दे दे, वन दे दे, वन बाय फोर, फिर उसके ऊपर ये ग्राफ हम लोग जो बना रहे हैं ये probability capital X is equal to small x का ग्राफ बना रहे हैं, तो वन बाय फोर के ऊपर क्या दें, वन बाय फोर ही जा रहा है सारा, एक्सीलेंट, ठीक है। तो वन बाय फोर तक जी आ जाते हैं इसको, ये ऐसे जाएगा, ये ऐसे जाएगा, ये ऐसे जाएगा और ये ऐसे जाएगा, ठीक है। इसके बाद में हम लोग बनाएंगे सीडीएफ का ग्राफ। तो सीडीएफ का ग्राफ पूरा नहीं बना रहा हूं, देख लो समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है ना। माइनस वन, वन, थ्री और फाइव, तो इसमें क्या क्या आएगा, one by four, two by four, three by four, one, ठीक है।
ठीक है, अब आगे आते हैं प्रोबेबिलिटी पे। Probability x is greater than equal to 3, ठीक है, probability x is less than equal to 3, probability x is less than 3, probability x is greater than equal to 1, probability minus 0.4 से x 4, probability x is equal to 5, probability 3x5, probability 3x5, probability 3x5। चलो चालू करते हैं, इतना में हो जाएगा पूरा क्लास का। ठीक है, आओ, यहाँ का हो गया था ना सबका? ठीक है, तुम्हारा कहाँ हुआ था? तुम हाइट वाला बोल दी थी ना, ठीक है, वहाँ से चालू करो। यस बोलो, इससे चालू करो। X is greater than equal to 3, जल्दी जल्दी बोलो कैसे हो रहा है। One by four plus one by four, three और फाइव का आएगा तो इसका आ जाएगा हाफ। ठीक है, नेक्स्ट का तुम बोलो, less than equal to 3 का बोलो, तुम बोलो लेस देन इक्वल टू 3 का। One by four plus one by two कैसे हुआ? Less than equal to 3 है, हाँ तो क्या क्या आएगा बताओ? तो 1 हो जाएगा, है ना? हंसो मत दीदी, तुम नहीं समझोगी। तुम्हारा शादी हो रहा है तो एक लड़की को छोड़ के बाकी सब क्या है? आंसर तो बोलो।
ठीक है, तुम बोलो इसका आंसर। थ्री बाई फोर कैसे आ रहा है? माइनस वन, वन और थ्री, तो three by four. Less than three का बोलो, वन बाई टू कैसे हो रहा है? लेस देन थ्री है, वन वाला और माइनस वन और वन लेंगे इसमें, थ्री नहीं लेंगे। डिस्क्रीट में लेस देन में वो उसको नहीं लेते हैं, कंटिन्यूअस में less than less than equal to same है, बट डिस्क्रीट में लेस देन थ्री मतलब क्या, माइनस वन को लेंगे और वन को लेंगे, तो कितना हो रहा है? Half. Greater than equal to one, तुम बोल तो कितना होगा? ठीक है, ए तुम बोल मिडिल, इसका बोल। वन और थ्री ऐड करेंगे, सही बोल रहा है। ठीक है, तुम बोलो वन बाय फोर। ए तुम बोलो इसका तीन और पांच है, तीन और पांच है, तीन भी है पांच भी है, अब बोल। देखा देखा, it took me just two seconds. ऐसे थोड़ी इतना करोड़ों रुपए कमाता हूं, जस्ट टू सेकेंड्स। एग्जाम में मिलेगा तुमको वो। तुम बोलो वन बाय फोर, तुम बोल। ठीक है, ये तो हो गया, चलो नेक्स्ट में आते हैं। ठीक है, कॉपी करो इसको फटाफट से। ठीक है, हेडिंग लगाना continuous random variable, continuous random variable. ठीक है, सो इसमें सबसे पहले हेडिंग लगाओ पीडीएफ। अब क्या हो जाएगा, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन। ठीक है, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन, तो F X is equal to probability capital X is equal to small x, ऐसे लिख के अलग कलर का पेन से काट देना। क्यों? Probability not defined, probability not defined at a particular point.
एक पर्टिकुलर पॉइंट पे प्रोबेबिलिटी डिफाइंड नहीं है। अब हम लोग आ गए हैं कंटिन्यूअस में, तो कंटिन्यूअस में समेशन नहीं यूज होगा, इंटीग्रेशन यूज होगा, ठीक है। जब भी हम लोग को प्रोबेबिलिटी निकालने बोलेगा तो जहाँ से जहाँ तक का प्रोबेबिलिटी निकालने बोला वहाँ से वहाँ तक हम लोग क्या कर देंगे, इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है। सबका ध्यान अभी 10 मिनट के लिए बोर्ड पे रहेगा। ये लो कॉपी हो गया, ठीक है। इसके बाद लिखो conditions for a valid CDF, A conditions for a valid PDF. यहां तक कॉपी हो गया ना। इसके बाद लिखना conditions, conditions for a valid PDF, conditions for a valid PDF. तो एक वैलिड पीडीएफ के लिए क्या-क्या कंडीशंस है ध्यान दीजिए। F x should be greater than equal to 0 and integrating over the range of x, f x d x will be equal to 1। समझ गया ना? टोटल प्रोबेबिलिटी निकाल रहे तो 1 होगा, अब इंटीग्रेट करेंगे, अब इंटीग्रेट करेंगे तो 1 आएगा। कल तक क्या कर रहे थे, सम कर रहे थे तो 1 आ रहा था, आज क्या कर रहे हैं, इंटीग्रेट, क्योंकि integration is nothing but summing over a continuous range, ठीक है। कॉपी कर लो इसको। इसके बाद में हम लोग आएँगे हमारे पहले क्वेश्चन में, f x is equal to 6, ए बात बंद, upper limit over the range of x है तो एक्स का जो रेंज होगा, ठीक है। एक्स 0 और 1 के बीच में लाई कर रहा है। ऑनलाइन में सबको यहाँ तक ठीक है, यस और नो? एक्स 0 और 1 के बीच में लाई कर रहा है तो आप करो 0 से 1 6 1 माइनस एक्स डी एक्स। किसी को अगर इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन लॉगरिथम नहीं आता है तो हम लोग का बेसिक मैथ्स स्टैट्स का भी वीडियो दिया हुआ है, ठीक है ना। Contact the team for that. So कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भी नहीं आता है सिखाएँगे, ठीक है ना। 6 बाहर x minus x square by two, 0 से 1 तो क्या आएगा 6 1 माइनस, हम्म हाँ क्या आ रहा है बताओ, वैलिड है कि नहीं बताओ। 1 माइनस क्या आ रहा है, 1 बाई टू आ रहा है ना, तो क्या आ रहा है इसका आंसर, 3 आ रहा है ना, तो not a valid PDF, कोई दिक्कत नहीं है। कितना आना चाहिए था, 1 आने से वैलिड होता है, लेकिन कितना आ रहा है, ठीक है, ठीक है, हाँ कॉपी हो गया यहां तक, आगे बढ़े। अरे बोलते नहीं हो यार, बोलो ना।
कुछ कॉपी करी थी? F x is equal to six x one minus x, zero और वन के बीच में लाई कर। अब इसका करो, जीरो से one, six x one minus x d x, तो six x square by two minus x cube by three, zero से वन तो six half minus one by three, तो सिक्स इंटू, बोलते नहीं हो मुझसे, six into one by six तो वन, तो this is a valid PDF. Seamless integration करना पड़ेगा ट्रिग्नोमेट्री छोड़ के। तुम्हारा फोन का टॉर्च जल रहा है, ठीक है। Next, f x is equal to two one minus x, two into one minus x, zero से वन, ठीक है। तो आइए कैसे करेंगे, इंटीग्रेटिंग ओवर द रेंज जीरो से one, two into one minus x d x should be equal to one, one मत लिखो, सॉरी वन तो अपने को प्रूव करना है। तो टू आएगा, x minus x square by two, zero से वन, तो two into one minus half, so this is what one, so this is a valid PDF. हाँ या ना, समझ में आ रहा है? हाँ, रैंडम वेरिएबल जो समझ गया ना भाई, बस डन। और बेसिक स्टैट्स का शिवांगी मैम का देखना चालू करो, box plot, mean, median, mode, देखो उसमें अनाउंसमेंट में दिया होगा प्लेलिस्ट पूरा, मिला भी है तुम लोग को? डैशबोर्ड खोल के देखा है? क्यू फोरम डैशबोर्ड कुछ भी खोल के देखा है क्या? एकदम ऐसे ब्लैंक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एफ एक्स हम लोग को दिया हुआ है five e to the power minus five x, x is greater than zero. ए तुम बताओ लास्ट में कैसे करेंगे, क्या लिखे तुम, तुम जो बोलेगा वही लिखेंगे। इंटीग्रेट करेंगे जीरो से इंफिनिटी, चल ठीक है, तो जल्दी दी बोल, पहले बाहर का बताना। माइनस ठीक है, e to the power minus infinity का देखो one by e to the power infinity tending to one by infinity tending to zero. Clear है? बोलो हाँ या ना? भाई one by something very large is something very small. भाई मेरे पास पंद्रह बीस करोड़ रुपए है, सौ रुपए खर्चा हो भी गया तो कुछ फर्क पड़ेगा क्या? ठीक है, एफ एक्स है nine x e to the power minus three x, x is greter than zero. ठीक है, अब इसके लिए हम लोग करेंगे यूज गामा इंटीग्रेशन का। हेडिंग लगाइए गामा इंटीग्रेशन। गामा इंटीग्रेशन होता है जीरो से infinity x to the power alpha minus one e to the power minus lambda x g x is what? Gamma alpha by lambda to the power alpha, and gamma alpha is nothing but alpha minus one का फैक्टोरियल। जो भी गामा होता है ना, एक कम का फैक्टोरियल होता है। देखो ध्यान से देखो, इस क्वेश्चन के प्रति ध्यान से देखो, यहां पर क्या है, एक्स भी है और एक्सपोनेंशियल भी है। तो इसमें हम लोग रूल जो लगाते हैं उसको बोलते हैं आई लेट। इंटीग्रेशन में आई लेट बोल के एक रूल होता है, तो बेसिकली बाय पार्ट्स लगाना पड़ेगा इसमें। तो बाय पार्ट्स लगाने जाएंगे, अभी तो एक्स है, बट तुम्हारा एग्जाम में अगर मान लो आ गया x square, x cube, x to the power ten, तो एक सिंपल फॉर्मेट है जिससे हम लोग यही टाइप के क्वेश्चन को कर सकते हैं। इसका नाम है गामा इंटीग्रेशन, ये हम लोग को आगे हर जगह पे काम में आता है। ठीक है, तो इसमें क्या है देखो, अपने को बाय पार्ट्स नहीं लगाना पड़ेगा, अपना डायरेक्ट आंसर अपने को मिलेगा, बट इसको इस फॉर्म में एक्सप्रेस करना पड़ेगा। तो पहले यहां तक कॉपी कर लो एक बार, फॉर्म में एक्सप्रेस करने का ट्राई करो, हम एक मिनट का ब्रेक दे रहे हैं।
ठीक है, सबको वॉइस आ रहा है ना? अब देखो इसको एक्सप्रेस कैसे करेंगे, ध्यान से देखो। मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूं, इंटीग्रेशन जीरो से इंफिनिटी, नाइन हो गया बाहर, एक्स के जगह मैं लिख रहा हूं power two minus one e to the power minus three x d x. तो यहां पर मेरा अल्फा क्या हो गया टू और लैम्डा क्या हो गया थ्री। यहां तक सबको समझ में आया? तो इसका आंसर क्या निकलेगा, gamma two by lambda, sorry gamma two by three का स्क्वायर, गामा टू क्या होता है वन का फैक्टोरियल बाय नाइन, है ना, और बाहर में था इंटू नाइन, बाहर में था इंटू नाइन, तो ये और ये कट जाएगा, आंसर क्या बचेगा वन। ठीक है, फॉर्म में एक्सप्रेस करना जरूरी है, फॉर्म में एक्सप्रेस करना जरूरी है। Lambda to the power alpha है, lambda to the power alpha है, चेक कीजिए। ठीक है, यहां तक हो गया सबका, कोई भी दिक्कत?
ये गामा का सिंबल है, ये गामा का सिंबल है ऐसा। You have understood the meaning of lobby, gang. Fx दिया हुआ है 32x square e to the power minus 4x, x is greater than 0. So integrating 0 से infinity 32x square e to the power minus 4x dx. So 32 आ गया। <clears throat> इंटीग्रेशन 0 से infinity x to the power 3 minus 1 e to the power minus 4x dx, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, 32 आ गया बाहर into gamma 3 by 4 का cube, so 32 into 2 factorial by 64 which is 1। Calculator का पूरा वीडियोस देख लेना, ठीक है। Sir can you please repeat? हाँ देखो यहाँ पर क्या करना है, अगेन सेम चीज आ रहा है, 0 से infinity 32 x square e to the power minus four x, तो 32 तो आ गया बाहर, इसको मैंने गामा इंटीग्रेशन के फॉर्म में एक्सप्रेस करना है। गामा इंटीग्रेशन कब लग सकता है पहले ये बताओ। गामा इंटीग्रेशन तभी लग सकता है जब 0 टू इंफिनिटी का रेंज होगा, नहीं तो नहीं लग सकता है, ठीक है। अल्फा माइनस वन मतलब क्या, 3 minus one is what, 2 and minus four x, तो अल्फा मेरा हो गया 3, अल्फा मेरा हो गया 3 एंड लैम्डा मेरा हो गया 4। ओके, यस और नो, ठीक है ना, ठीक है ना। अब इसके बाद ये वाला हो गया कॉपी। अब इसके बाद अब एक चीज समझना, हेडिंग लगाओ क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन।
तो capital F X is equal to probability capital X is less than equal to small x, which is equal to integration start to x F S D S. मतलब समझा, जो स्टार्टिंग रेंज है वहाँ से लेके x तक अपने इंटीग्रेट करेंगे, और सिंस लिमिट्स में x है तो यहाँ पर एफ एस डी एस कर दिए, ठीक है। एक छोटा सा एग्जांपल देखो। अब जैसे अपने को पीडीएफ दिया हुआ है small f x five e to the power minus five x, x is greater than zero. अभी अगर अपने इसका सीडीएफ बनाएँगे तो इंटीग्रेशन जीरो से एक्स सीडीएफ बना रहे हैं, फाइव बाहर आ गया, e to the power minus five s D S, ठीक है ना। तो फाइव आ गया बाहर, e to the power minus five s by minus five, zero से एक्स, तो माइनस आया e to the power minus five x minus anything to the power zero, e to the power zero basically. So इसमें अपना फाइनल आंसर क्या बन के निकल रहा है, one minus e to the power minus five x. पहले यहाँ तक कॉपी कर लो। अपने क्या कर रहे हैं, सीडीएफ बना रहे हैं, तो probability capital X is less than equal to small x. Discrete में less than less than equal to में फर्क पड़ता है, कंटिन्यूअस में कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि लेस देन टू का मतलब होगा one point nine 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 ऐसा, ठीक है। बोल भाई, ठीक है। क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन दोनों में रहता है, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी, ठीक है। अब एक चीज देखो, जब हम लोग पीडीएफ से सीडीएफ जा रहे हैं तो कर रहे हैं इंटीग्रेट, और जब बैक आएँगे तो करेंगे डिफरेंशिएट। अभी अपना जो सीडीएफ आया है वो आया है one minus e to the power minus five x. अब अगर स्मॉल एफ एक्स निकालना है तो कर देते हैं d d x of one minus e to the power minus five x, ठीक है। सो क्या आएगा, minus minus five e to the power minus five x. So this is what, five e to the power minus five x, small f x. Clear है यहां तक? और अगर प्रोबेबिलिटी निकालने बोलेगा तो जहाँ से जहाँ तक का बोलेगा वहाँ से वहाँ तक क्या कर देंगे, इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है।
यहां तक हो गया। इसके बाद में एक क्वेश्चन देखो, ठीक है। तो क्वेश्चन में बेसिकली अपने को एफ एक्स दिया हुआ है, ठीक है, k e to the power minus three x, x is greater than zero. आपको सबसे पहले के निकालना है, तो के आप कैसे निकालोगे? जीरो से infinity k e to the power minus three x d x is what? One. तो के बाहर आ गया, e to the power minus three x by minus three, zero से इंफिनिटी is one, ठीक है। इसके बाद में minus k by three e to the power minus infinity minus e to the power zero, so minus k by three into minus one is what? One. So this is what? K is what? Three. ठीक है। पांच तारीख को पहले क्लास होगा और फिर टेस्ट है, ठीक है। तो टेस्ट में जो लाएगा ऑफलाइन में अलग ग्यारह सौ का रिवॉर्ड और ऑनलाइन में अलग है, ठीक है। जहां तक पढ़ाए वहां तक का टेस्ट है ये, ठीक है, दोनों में है, ठीक है। ये वाला ठीक है। तो अब इसके बाद, अब इसके बाद अपने को मान लो प्रोबेबिलिटी निकालने बोला है 0.5 से 1 के बीच का, तो क्या होगा? अपने क्या करेंगे, जहां से जहां तक बोला है वहां से वहां तक इंटीग्रेट कर देंगे, three e to the power minus three x d x, तो इसका आंसर क्या निकल के आएगा? थ्री बाहर e to the power minus three x by minus three zero point five से वन तो माइनस आएगा e to the power minus three minus e to the power minus zero point five into three तो आएगा e to the power minus one point five minus e to the power minus three. जहाँ से जहाँ तक बोलेगा वहाँ से वहाँ तक पीडीएफ को अपने को इंटीग्रेट करना है फॉर कैलकुलेटिंग द प्रोबेबिलिटीज। कितना आंसर आया यहाँ तक? ठीक है, ठीक है, आया तेरा। नेक्स्ट एफ एक्स अपने को दिया हुआ है e to the power minus x, x अपने को बोल दिया ग्रेटर देन जीरो, अपने को निकालना है probability x is greater than one, तो वन से infinity e to the power minus x d x, so minus e to the power minus x minus e to the power minus x one से इन्फिनिटी, तो माइनस हो गया e to the power minus infinity minus e to the power minus one, तो क्या आ रहा है e to the power minus one आएगा इसका। Next question, next question, capital F x दिया हुआ है one minus one plus x e to the power minus x, x is greter than zero, अपने को निकालना है probability x is less than equal to two, फिर अपने को निकालना है वन से बड़ा होगा बट थ्री से छोटा होगा, और फिर अपने को निकालना है ग्रेटर देन फोर। ठीक है, है ऑरेंज टी शर्ट, चलो ऑरेंज तुम ही है, यस तुम ऑरेंज है, तुम ऑरेंज है पहले ये बताओ, पिंक है तुम। हम्म, बहुत बोली निकलना था ना, गैंग लॉबी, ठीक है ना। तुम्हारा आगे वाला black T shirt, yes black and white, तुम बोलो। तुमको नहीं पता, क्यों नहीं पता तुमको? समय आता है, ठीक है ना। जीरो से टू क्या इंटीग्रेट करेंगे ना। तेरा मम्मी और मम्मी पापा दोनों का अभी देख पीटीएम कराएँगे, तुम रुक। फोन मिला, तुम आ रहे हैं ना मम्मी तुम्हारा, तुम फोन में बोला था ना मैं आ रहा हूँ, दस मिनट में पहुँच जाऊँगा, जा रहे हैं ना? मम्मी नहीं आ रही क्या? तो फोन मिला ले मम्मी पापा को आज। तेरे को बोल रहा हूँ ऑरेंज, यस, खराब नहीं होने देंगे सबके बीच में जो तू बैठा है ना, कल से इधर बैठेगा। यस, उसके पीछे बोलो। इंटीग्रेट, यस, वेरी गुड। अभी भी वो बोल रहा है, हम भी तो यही बोला था। और कोई है जो उनके गैंग में शामिल होना चाहेगा? एनीवन एल्स? यस, पीछे डिफरेंशिएट होगा। और कोई है जो क्लास में गैंग लॉबी बनाना चाहेगा, नया नया फ्रेश? क्या हुआ कृष्णा, बोलो बोलो ना। डिफरेंशिएट होगा, वाओ, इसीलिए बोलता हूँ, ठीक है ना। बोल, तुम बोल। एक्सीलेंट। ये वो सिर्फ एक जवाब नहीं दिया, वो एक स्टेटमेंट दिया कि मैं इनके लॉबी में नहीं हूँ। समझा? ये अपने को दिया हुआ है capital F X. Capital F X का मतलब क्या होता है? सीडीएफ दिया हुआ है। देखो ऑनलाइन में आंसर पे आंसर आ रखे हैं, क्यों पता है? क्योंकि गैंग और लॉबी तो ऑनलाइन में बन ही नहीं सकता है ना। आओ, लेकिन, लेकिन देखो कैसे लिखा है, वैल्यू डायरेक्ट पुट करेंगे। सुन बेटा, पहले तेरे को करेंगे चार बार इंटीग्रेट और दो बार डिफरेंशिएट करेंगे।
अभी सुनो इधर, ये जो है ये कैपिटल एफ एक्स दिया हुआ है। कैपिटल एफ एक्स का मतलब क्या है, अपने को क्या दिया हुआ है ध्यान से देखो। Probability capital X is less than equal to small x, ये अपने को दिया हुआ है। अगर अपने को ये दिया हुआ है, अब फॉर्म मैच करो, ये अपने को निकालना है, तो ये वाला जो x है इसके जगह पे क्या बैठेगा, टू बैठेगा। मतलब एक बार समझो सीडीएफ निकालने का पर्पस क्या है, मैंने एक बार इंटीग्रेट करके आंसर निकाल लिया, अब मैं बार बार खाली उसमें वैल्यू पुटिंग करूंगा। जो लोग भी CM1 कर रखा है यहां पर जनरलाइज एक्सप्रेशंस हम लोग करते थे, तो वहां पर एक बार इंटीग्रेट कर लिया, अब हम लोग को बार बार खाली वैल्यू पुटिंग करना है। जो लोग नहीं किए हम लोग आने वाले दो तीन क्लास में करने ही वाले। तो बेसिकली बोलने का मतलब यह है कि अभी मैंने जब एफ एक्स निकाल रखा है, कैपिटल है मतलब ये सीडीएफ है, तुम करेगा पहले डिफरेंशिएट तो पीडीएफ आ जाएगा, बट उसका पर्पस क्या होगा, तुमको वापस से प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए तो इंटीग्रेट ही करना पड़ेगा। तो इंटीग्रेटेड एक्सप्रेशन दिया हुआ है, तुमको सिर्फ इसमें वैल्यू पुटिंग करना है। भाई ये सब बेसिक चीज तुम लोग मिस आउट नहीं कर सकता है। तुम लोग समझ रहे हैं मेरा बात? X is less than equal to two मतलब खाली वैल्यू पुटिंग करना है। अब जैसे ये ग्रेटर देन फोर है तो इसको मैं क्या लिखूंगा, one minus probability x is less than equal to four which is one minus F four. तो खाली इसमें वैल्यू पुटिंग करना है। इसमें मैं क्या करूंगा, एक से बड़ा तीन से छोटा। तुम लोग बोलेगा सर यहां पर तो लेस देन इक्वल टू, यहां पर तो लेस देन है, फर्क नहीं पड़ता है कुछ भी। अच्छा डिफाइंड नहीं है, मैं वही बोलना चाहता, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। आप देखो तीन से कम है बट एक से बड़ा है, तो मैं पहले क्या करता हूं एफ थ्री लिख देता हूं, मतलब less than equal to three हो गया। Less than equal to three में तो पूरा आ गया, क्या नहीं चाहिए, वन या फिर उससे कम नहीं चाहिए, तो माइनस करेंगे probability x is less than equal to one, so this is nothing but F three minus F one. अब मैं एक तो तुम लोग को करके दिखाऊंगा। अब जैसे ये वाला जो है ना, तुम टू पुट करेगा तो one minus three e to the power minus two, ठीक है। अब इसमें पहले थ्री पुट करो, फिर माइनस करके वन पुट करो, ठीक है। आंसर निकालो, चलो चालू करो, बोलो ना। वही तो मैं आपको बोला कि कंटिन्यूअस में फर्क नहीं पड़ता है, less than less than equal to में, डिस्क्रीट में फर्क पड़ता है।
भाई CS1 में हम लोग से पढ़ के अगर फेल हो गया ना भाई, तो फिर देख लेना आगे कोर्स करना है कि नहीं करना है, सच बता रहे हैं, नहीं हो सकता भाई। मैंने एरोगेंटली नहीं बोल रहे, लेकिन डिफिकल्ट है फेल होना। अच्छा से कोई कर रहा है तो फिर फेल तो नहीं होगा भाई। पैंसठ चाहिए, सिक्सटी फाइव। एक टाइम टेबल बनाओ दो घंटा दिन में पढ़ने का, क्योंकि अभी बहुत ज्यादा मत पढ़ो, अभी दिन में दो घंटा पढ़ने का एक टाइम टेबल बनाओ कि मेरे को दो घंटा पढ़ना है, बाकी पूरा दिन जो करना है करो। फिर पंद्रह दिन बाद उसको हम लोग तीन घंटा करेंगे, फिर पंद्रह दिन बाद उसको हम लोग साढ़े तीन घंटा करेंगे, ऐसे करके एक बार में पूरा पूरा दिन मत पढ़ो, धीरे धीरे पढ़ो। अभी दुर्गा पूजा आएगा, उसको भी थोड़ा एंजॉय करो, कोई दिक्कत नहीं है, बट दो घंटा दिन में पढ़ने का नियम बनाओ कि अभी हम सर का क्लास जा रहे हैं, सर पेपर ए करा रहे तो हम थोड़ा पेपर भी चालू करके देखते हैं, या फिर हमको सर असाइनमेंट बनाने बोले तो असाइनमेंट बना, खुद से जब तक नहीं बनाएगा ना तब तक नहीं होगा, खुद से बनाना पड़ेगा पूरा क्वेश्चन को, तब तुमको समझ आएगा तुम गलत कहाँ हो रहा है। फिर वो गलती को तुम मिस्टेक, जैसे कॉपी का लास्ट पेज में क्या करो, वहाँ पर लिखो मिस्टेक्स। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी जैसे वो क्या बोला, बोला इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो उसको क्या करना चाहिए, एक पॉइंट बनाना चाहिए कि ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें मैं भूल गया था कि इसमें डायरेक्ट वैल्यू पुटिंग करना है, और हर दिन सुबह उठ के उसको सबको रिवाइज करो, तो देखेगा एग्जाम तक दो सौ गलती निकल के आ गया। तो वो खाली गलती अगर हम लोग करेंगे ना, बार बार रिवाइज करेंगे, तो फिर वो अपने दिमाग में बैठेगा कि भाई अगर कैपिटल एफ एक्स दिया हुआ है तो खाली वैल्यू पुटिंग करना है। This can be one of the mistakes, समझ रहे हैं ना? तो ये बेसिक बेसिक चीजें तो तुम लोगों को फॉलो करना पड़ेगा। स्मॉल एफ में आता, फिर उसके बाद तुमको वापस से इंटीग्रेट करना पड़ता ना, जैसे इसमें x is greater than zero, तो तुम इसमें जीरो से टू में इंटीग्रेट करता, बट उतना मेहनत करेगा क्यों, तुमको तो इंटीग्रेटेड एक्सप्रेशन दिया हुआ है, और एक क्वेश्चन आएगा एग्जाम में तीन नंबर के लिए, समझ रहे हैं? ठीक है, कितना है लास्ट वाले का, five e to the power minus four. ठीक है, जाओ कल आ जाना साढ़े दस बजे। Thank you.